समय समय की बात है, समय सबका आता है और जब समय आता है तो फिर सामने वाले को दिखता है कि उसका समय कैसा चल रहा है। हम बात Pashupati Paras और Chirag Paswan की कर रहे हैं। एक समय ऐसा था जब Pashupati Paras के इशारे पर Chirag Paswan को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया गया और एक समय ऐसा आया कि जब Chirag Paswan के इशारे पर Pashupati Paras को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया गया। Chirag Paswan ने पहले Pashupati Paras से उनके सांसद छीन लिए और उसके बाद फिर उनका संसदीय क्षेत्र छीन लिया, फिर उनका मंत्रालय छीन लिया और अब पार्टी कार्यालय पर भी Chirag Paswan का अधिकार हो गया। ठीक उसी तरीके से जब Pashupati Paras ने Chirag Paswan के सांसद छीने थे, पार्टी को तोड़ दिया था, पार्टी कार्यालय पर हक जमा लिया था और उसके बाद कहा था कि Chirag Paswan अब तुम कुछ नहीं हो, और Pashupati Paras ये प्रयास करते रहे कि Chirag Paswan को एनडीए से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए, लेकिन Chirag Paswan ने संघर्ष किया और कहा जाता है कि जब आप संघर्ष करते हैं तो फल की चिंता मत करिए, फल आपको जरूर मिलेगा। और Chirag Paswan को फल मिला, ऐसा फल मिला जिस फल की अपेक्षा Chirag Paswan हमेशा करते थे, वो फल Chirag Paswan को मिला। Chirag Paswan के पास 5 सांसद भी हो गए। Chirag Paswan को वो संसदीय क्षेत्र मिल गया जिस संसदीय क्षेत्र की चेष्टा Chirag Paswan करते थे। Chirag Paswan को वो मंत्रालय मिल गया जिसकी चेष्टा Chirag Paswan करते थे। Chirag Paswan को वो पार्टी कार्यालय मिल गया जिसकी चेष्टा वो करते थे। जब रामविलास पासवान ने पार्टी बनाया तब उन्हें एक पार्टी कार्यालय अलॉट हुआ। वो पार्टी कार्यालय एयरपोर्ट के बगल में हुआ करता था। Pashupati Paras उस समय रामविलास पासवान के साथ इर्द गिर्द उनके साथ रहा करते थे। रामविलास पासवान को यह चिंता सताती थी कि पार्टी कार्यालय काफी दूर हो गया है, जहां एक तरफ सबका पार्टी कार्यालय वीरचंद पटेल में है, जैसे जेडीयू का, भाजपा का, राजद का, इनका पार्टी कार्यालय इतना पास में है, इनकम टैक्स के बगल में है, गांधी मैदान के बगल में है, सब लोग आसानी से आ जाते हैं। उनका पार्टी कार्यालय काफी दूर हो गया। उसके बाद उस पार्टी कार्यालय को रामविलास पासवान ने अपने हाथों से सजाया। जब पार्टी टूटी तो सबसे पहले Pashupati Paras ने उस पार्टी कार्यालय में ताला लगा दिया और उस पार्टी कार्यालय पर अपना हक जमाया। Chirag Paswan ने अपने घर पे ही अपना पार्टी कार्यालय खोल लिया। उसके बाद Chirag Paswan लगातार संघर्ष करते रहे, सड़कों पर रहे, लड़ाइयां उन्होंने लड़ी और उसके बाद 2024 में पूरा नजारा बदल गया। Chirag Paswan के पक्ष में एनडीए खड़ी हो गई। एनडीए जब Chirag Paswan के पक्ष में खड़ी हुई तो Chirag Paswan को मिला क्या?
पांच लोकसभा की टिकटें और उन पांच लोकसभा की टिकटों पर Chirag Paswan ने अपना उम्मीदवार उतारा और पांचों लोकसभा सीट को अपने पाले में किया। साथ ही साथ Chirag Paswan ने हाजीपुर को, जहां से कभी उनके पिता सांसद हुआ करते थे, जब उनके पिता थे तब उनकी चेष्टा थी कि उनके भाई इस सीट से सांसद बने और तब Pashupati Paras को उन्होंने वहां से सांसद बनाया। उनके जाने के बाद Chirag Paswan की पहली चेष्टा थी कि किसी तरीके से ये सीट अपने पिता की सीट अपने पाले में की जाए। Chirag Paswan ने वो सीट अपने पाले में कर ली। उसके बाद Chirag Paswan की दूसरी सबसे बड़ी चेष्टा थी कि उस मंत्रालय को अपने पाले में किया जाए जिस मंत्रालय की कुर्सी पर Pashupati Paras बैठा करते थे, वो भी चेष्टा पूरी हो गई। फिर Chirag Paswan ने यह चेष्टा दिखाई कि Pashupati Paras को किसी तरीके से एनडीए से बाहर का रास्ता दिखाया जाए, वो भी चेष्टा पूरी हो गई। फिर Chirag Paswan ने एक और चेष्टा अपनी पूरी करनी चाहिए कि Chirag Paswan को किसी तरीके से, किसी तरीके से मतलब चाहे कुछ भी हो जाए, उनका पार्टी कार्यालय अपने पाले में किया जाए, और वो भी चेष्टा Chirag Paswan की पूरी हो गई। कल देर शाम जब Chirag Paswan अपने काफिले के साथ पार्टी कार्यालय पहुंचे तब उनकी आंखों में वो चमक और यूं कहे कि एक वो दुख भी दिख रहा था कि जिस पार्टी कार्यालय पर कभी चाचा ने अधिकार जमा लिया था, जिस पार्टी कार्यालय के बगल से, जब एयरपोर्ट के बगल से मैं गुजरता था और इस पार्टी कार्यालय पर जब नजर जाती थी तो आंखों में आंसू आता था कि ये पार्टी कार्यालय कभी मेरा हुआ करता था। इसी एयरपोर्ट से जाते समय मैं अपने पार्टी कार्यालय में जाते हुए देखते हुए जाता था कि मेरा पार्टी कार्यालय किस तरीके से चमक रहा है और अब उस पार्टी कार्यालय पर मेरा अधिकार है, उस पार्टी कार्यालय में मैं फिर से जाऊंगा एयरपोर्ट से घर जाते हुए। Chirag Paswan को राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का पार्टी कार्यालय अलॉट कर दिया गया है। जो पार्टी कार्यालय पहले राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का हुआ करता था, वो पार्टी कार्यालय अब लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का होगा। एक ही पार्टी से टूटी हुई दो पार्टियों में होड़ लगी है कि कौन किसको कितना बर्बाद करेगा। और समय समय की बात है, कभी चाचा का समय था तो अब समय भतीजे का चल रहा है, और इस भतीजे के समय में चाचा कितने बर्बाद होंगे ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.